अध्याय दो, श्लोक उनचालीस, भगवत गीता। दूरेण हयवरं कर्म बुद्धियोगात् धनञ्जय, बुद्धौ शरणम् अन्विच्छ कृपणाः फलहेतवः। अनुवाद। इस बुद्धि योग की तुलना में सकर्म कर्म अत्यंत निकृष्ट हैं। इसलिए हे धनंजय, तुम बुद्धि की शरण लो। फल की इच्छा करने वाले अत्यंत दयनीय हैं। व्याख्या। बुद्धि योग का क्या अर्थ है? जब हम अपनी बुद्धि के द्वार का प्रयोग बाहर झांक कर संसार को जानने के लिए नहीं, बल्कि अपने स्वयं के अंदर झांक कर स्वयं को जानने के लिए करते हैं, तब हम अपनी समस्त बुद्धि का प्रयोग करते हैं। इस अवस्था को बुद्धि योग कहते हैं। आजकल आधुनिक वैज्ञानिक भी कहते हैं कि सामान्य मनुष्य जो भौतिक कार्यों में लिप्त होते हैं, वह औसतन अपनी बुद्धि का केवल 10% उपयोग कर पाते हैं, जो अत्यंत निकृष्ट है, मानव जन्म का दुरुपयोग है। परंतु आध्यात्मिक साधक स्वयं को जानने की यात्रा के लिए जब अपनी बुद्धि का उपयोग करते हैं, तब वे अपनी 100% बुद्धि का उपयोग कर रहे होते हैं। योगेश्वर श्री कृष्ण इस श्लोक में उन लोगों को दयनीय कह रहे हैं जो सकर्म कर्म करते हैं, क्योंकि फल पाने की इच्छा से किए गए सभी कर्म घृणित हैं। वे कर्ता को निरंतर जन्म और मृत्यु के चक्र में बांधे रखते हैं। इसलिए मनुष्य को अनुकूल परिणाम पाने की इच्छा से कर्म नहीं करना चाहिए तथा कर्म करके उसे पूरी तरह से परमात्मा को अर्पित कर देना चाहिए। तब ही मनुष्य निष्कर्म कर्म कर कर्मयोगी बन पाएंगे।
अगर आपको मेरे इस श्लोक की व्याख्या पसंद आई हो तो कृपया कर मेरे चैनल the Mystic Demystify को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। जय श्री कृष्ण।